हेलो बच्चो आज हम exercise 9.1 का question no.3 और भी question करेंगे है ना इससे पहले कि हम question start करें आपका अपने channel Math Master पर Welcome राइट पैनर कॉपी ने लिजिए और मेरे साथ question करने को radio जाएगे ठीक है और मैं उम्मीद करता हूँ कि आपने height and distance के सारे formula याद कर लियोंगे Tignometry की all identities याद कर लियोंगी value याद कर लियोंगी है ना राइट और प्लीज अपना जो आजकल चल रहा है प्लीज अपना care कीजिए hand wash करते रहें after 30 minutes है ना keep distance don't go outside the outside from the home घर से बाहर नहीं जाना है घर में ही मेनत करनी है और math का master बना है चलो ज्यादा time basically करते है और question करते है राइट exercise 9.1 question करेंगे हूं question number 3 एक बार read out करता हूं मैं question को question read out करते है question है question है question बोल रहा है कि दो हमारे पास slider बनने वाले हैं इसमें एक मिन में इसको ओपन कर ले दा हूं just टीक दो बैटरीक अड़ेंटीज यहां पर है the contractor plans to install two slides for the children to play in a park for the children below the age of five years and she prefer to have a slide whose top is at a height of 1.5 meter यानि contactor है जो दो slide बनाएगा एक below five years वाले बच्चों के लिए एक है whereas the more than that is age group elder children के लिए दो slide group बनाएगा तो we will make two diagram या दो diagram बनाएगे एक below five year वाला जो पहला diagram है see prefer to have a slide whose top is head height of one point five meter यानि एक slider जो जिसकी height कितनी है one point five five right एक slider यह बनाएगा थोड़ा सा टेड़ा बन गया इसको हम स्टेट बनाते है स्टेट बनाने के लिए हमें ऐसा करना पर रहेगा ओके यहां पर यह slider ऐसा ही होता है यहां से बच्चे slide करेंगी लिए इसका है और दूसरा जो slide बना रहा है और इंक्लाइन एंगल इस एंगल थर्टी डिग्री इस आसो गीवन और हमें निकालना किया इसका और दूसरा जो slide बना रहा है और इन इंक्लाइन एंगल इस एंगल थर्टी डिग्री में इस आसो गीवन और यहां मैंडर रहा हम यह दो Module 5 आप सिस आ हिए एंड एंड़ के लिए वो ठोड़ा सा कैसे बना रहा है को ो सो यहां मैंण था आ है बंदर वो तोड़ा से बढ़ा होदा ओके दा हाइट ऑफ दा 3 मीटर इसकी हाइट कितनी है 3 मीटर है और इस इस पी च्यू प्क्यू आर राइट यह यह स्लाइडर है और इसका इंकलेशन एंगल है इस 60 डिग्री इस इस दो स्लाइडर बनाले है और बोल रहा है कि what should be the length of the slide in each case तो हमें यह slide आप यहां से यहां करेंगे slide दो हम यहां यहां बच्चा बैठता है यहां से slide करता है तो यह है length वो जो पूछ रहा है यानि we have to find the length of AC इस case में AC निकालना है और इस case में PR निकालना है we have to find हम लगा देंगे कौन सा trigonometric identities और वो क्या है tan theta start करें राइट तो इस साइड दोनों case लें जाओ तो इसमें कर देते हैं देखो आपको क्या दे रखा है tan theta cos theta sin theta whatever you know तो आप दोनों property का use कर सकते हैं कुछ भी तो आपको निकालना है यह hypotenuse तो हमें क्या दे रखा है perpendicular sin theta लगा रहते हैं sin theta is equal to perpendicular upon hypotenuse perpendicular upon p upon h this h belongs to hypotenuse right and where the height is this perpendicular how much 1.5 यहां पर value रख दे sin theta कितना है sin theta कितना है 30 degree और p कितना है 1.5 और h तो हमें निकालना है h का नाम ac लिप देते हैं तो ac निकालना है और sin 30 कितना होता बच्चो वह होता है half value याद है ना आप सबको value याद करने है तभी तो math के master बोनोगे अभी तो आग लगाभा होगे है ना राइट तो 1.5 upon ac ac को यहां multiply कर देते हैं तो ac is equal to 2 into this कितना हो जाएगा 3 1.5 into 2 is equal to 3 meter यह आगिस की height slider की height स्लाइडर the length of the slide कितने होगी length of slide is equal to 3 meter this will be your answer in that case इस case में यह हो जाएगे यहां भी perpendicular दिया हुआ hypodaneous निकालना है sine 60 sin 60 is equal to P that P क्या है 3 and PR 60 कितना होता है root 3 by 2 यह value आपको proper याद कर लिजे इसको इस value को अपने आत्म साथ कीजिए ठीक है सारी जितनी technometric values है वह सब याद होई छिए तो कितना हो जाएगा 3 upon PR अब कितना हो जाएगा PR को multiply करें root 3 PR is equal to 6 तो PR is equal to कितना हो जाएगा बच्चों PR is equal to हो जाएगा 6 upon root 3 और वह हमें क्या देगा यहां पर जगह root 3 into root 3 upon root 3 जब भी root नीचे हो उसको rationalize करना है ठीक है तो कितना जाएगा 6 root 3 upon how much 3 root 3 into root 3 क्या होता है 2 root 3 यह आगे है हमारे value तो हमारे दोनों के इसों में value आ गी है और this will be the answer keep on practicing at home और कब तक करेंगे वह तो आपको पता है कब तक करना आपको जब तक कि आप क्या ना बन जाए इसके master ना बन जाए see you guys bye